नमस्कार दोस्तों। भारत में फिल्मों के दीवानों की कोई कमी नहीं है। आज के बदलते दौर में मोबाइल पर फिल्में देखी जा रही है। लेकिन फिल्मों का सही आडियो वीडियो क्वालिटी इंजॉयमेंट तो सिर्फ सिनेमा घरों में ही आता है। इसलिए आज भ नमबर 10 आइनोक्स लशर लिमिटेड भारत के टॉप सिनेमा घरों में शिर्फ दस्वे स्थान पर आने वाला ये सिनेमा हॉल एक प्रतिष्ठित और लोकप्रिय मल्टिप्लेक्स है। ये कंपनी सिनेमा हॉल्स की एक सिरीज है। भारत के लगभग 26 शहरों में शाखाओं क के रूप में ये सिनेमा हॉल्स फैले हुए हैं। अपनी हाई क्लास सुविधाओं, स्क्रीन, सीट्स और प्रोजेक्टर्स के लिए इन्हें जाना जाता है। 150 से अधिक स्क्रीन वाले ये सिनेमा घर भारत में ही नहीं बलकि विदेशों में भी आकरशन का केंद्र रहे हैं वर्ष भर खचाखच भरे रहने वाले इन सिनेमा हॉल्स में फिल्म देखने का अपना ही एक मज़ा है। इसे भारत का एक हाई क्लास सिनेमा हॉल कहा जाता है। टॉप सिनेमा हॉल्स के मामले में आठवे स्थान पर आने वाला ये एक और मल्टिप्लेक्स है। इस मल्टिप्लेक्स को 2017 के बाद से संचालित किया जा रहा है। अपने अत्यादूनिक सुविधाओं के लिए प्रसिद ये सिनेमा हॉल्स दक्चिन भारत में स्थित है। शानदार स्क्रीन और बैठने की व्यवस्था के साथ यहां आने वाले दर्शकों को पोर के प्रोजेक्टर की सुविधा भी उपलब्त कराई जाती है। इन सिनेमा हॉल्स की एक बड़ी ब्रांच त्रिवेंद्रम में स्तित है। नंबर 7. SRS Cinemas भारत का शिर्ष सातवे नंबर का यह सिनेमा हॉल फिल्मे दिखाने के मामले में अग्रणी माना जाता है। इस सिनेमा हॉल को बनाने का श्रे SRS Limited Company को जाता है। इसके भारत में कई ब्रांचेस हैं। भारत के चैसे अधिक शहरों में काम करने वाला S.R.S. सिनेमाज दर्शुकों के लिए लंबे समय से लोक प्रिय रहा है इसकी सबसे बड़ी ब्रांच भारत के फारीदाबाद में स्थित है चटे स्थान पर आने वाला मायाजाल मल्टिपलेक्स भारत के चैन्ने शहर में स्थित है यह अपने आप में 16 स्क्रीन सुविधा देने वाला एक चर्चित मल्टिपलेक्स है इतना ही नहीं इसे एशिया का दूसरा सबसे बड़ा मल्टिपलेक्स माना चाता है इसकी एक बड़ी वज़ा इसकी विशाल काई बिल्डिंग है यहां आने वाले दर्शकों को खेल और खरीदारी की सुविधा भी उपलप्त कराई जाती है इस सिनेमा हॉल का संचालन 1990 से किया जा रहा है प्रसाद आइमेक्स भारत में किसी भी पहचान का महताज नहीं पांच स्क्रीन के लिए मशूर ये आइमेक्स मल्टिपलेक्स 3D स्क्रीन पर फिल्में दिखाने के लिए प्रसिद्ध है यहां आने वाले दर्शक प्रसाद आइमेक्स के मॉल, फूर्ट प्लाजा और गेमिंग का लुफ्ट उठा सकते हैं इसके निकट ही एक शॉपिंग मॉल भी बनाया गया है साथ ही मूवी थिएटर भी इसकी रंगत को बढ़ाता है राजमंदिर सिनेमा भारत के जैपुर का एक फेमस सिनेमा हॉल है हाला कि इस सिनेमा हॉल की कोई दूसरी स्क्रीन नहीं है इसे सिंगल स्क्रीन सिनेमा के रूप में पहचान प्राप्त है 1976 से संचालित इस Cinema Hall को राजस्थान का प्रशिद सिनेमा हौल माना जाता है ना सिर्फ भारत में बलकि विदेशों में भी ये चर्चा का केंद्र है दूर दुनिया से आने वाले परिया तक भी राजमंदर सिनेमा में फिल्म देखना पसंद करते हैं भारत के शिर्ष तीसरे नमबर के इस सिनेमा हॉल को City of Cinemas के नाम से जाना जाता है ये सिनेमा हॉल की श्रंखला है इस सिनेमा हॉल्स को बनाने का श्रेय मेक्सिको को जाता है मूलता है मेक्सिको में इसकी कई ब्रांचेज हैं जहां 200 से अधिक सिनेमा हॉल्स में इसकी फिल्में दिखाई जाती है यदि बाद भारत की की जाए तो यहां इसकी 500 से अधिक ब्रांचेज मौजूद हैं इन्हें बनाने के लिए करोडों रुपए खर्च किये गए है नमबर टू बिक सिनेमाज नमबर दो पर आने वाला बिक सिनेमाज 2001 से सफलता पूर्वक काम कर रहा है बिक सिनेमाज को बनाने का श्रे रिलायंस कमपनी को जाता है ये सिनेमा महरास्ट और भारत के बड़े बड़े शहरों में स्थापित किये गए हैं इसे भारत का सबसे बड़ा आइमेक्स भी कहा जाता है अकेले मुंबई शहर की बात करें तो वहाँ 250 से अधिक स्क्रीन के अंतरगत बिक सिनेमाज फिल्म दिखाने का काम कर रहा है संसार भर में इसकी 500 से अधिक स्क्रीन उपलब्द है दोस्तों अब बात करते हैं भारत के टॉप सिनेमा घर की PVR सिनेमाज को 1997 में स्थापित किया गया था इसे बनाने का श्रेय प्रिया विलेज रोडशो को जाता है जो की मल्टिपलेक्स श्रंखला के रूप में जानी जाती है इस PVR के भारत के 64 शहरों में स्क्रीन स्थापित किया गये है यहां आने वाले दर्शकों को सुन्दर स्क्रीन, बैठने की टॉप क्लास फेसिलिटी और पार्किंग की बहतर सुविधा प्रदान की जाती है वर्तमान में इसके 750 से अधिक स्क्रीन्स है यह देश और दुनिया का सबसे चर्चित सिनेमा घर माना जाता है तो दोस्तों आपको हमारा ये स्पेशल वीडियो कैसा लगा यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर भी करें ऐसी ही ज्यानवर्दक और रोचग वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन भी जरूर दबाएं धन्यवाद आपका दिन शुभो